हेलो दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं अमरबेल का तेल। अमरबेल का एक सीरम बनाई थी दोस्तों, जिसे आप लोगों ने बहुत ज़्यादा पसंद किया है। तो नहीं देखे होंगे आप वीडियो तो एंड स्क्रीन पे मैं उसका लिंक, वीडियो का लिंक लगा दूँगी, उसे वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए आज हम बनाते अमरबेल का तेल, जो कि काफ़ी फ़ायदेमंद होता है बालों के लिए। अमरबेल जो होता है बालों का मित्र होता है। बालों का जो भी समस्या है अमरबेल का हम लगाते हैं, यूज़ करते हैं, तो समस्या जल्दी जल्दी धीरे धीरे मतलब दूर हो जाता है। तो चलिए इसे हम बनाने स्टार्ट करते हैं। इसके लिए दोस्तों मैंने थोड़ा सा अमरबेल ले लिया है। अमरबेल को यहाँ पर मैं थोड़ा सा कूट लेती हूँ। पहले हम इसे टुकड़ों में काट लिए हैं, उसके बाद हम इसे कूट लेते हैं, जिससे कि हम इसे पकाएंगे तो बहुत अच्छे से पक जाएगा। अमरबेल जो होता है दोस्तों बड़ी आसानी से मिल जाता है रोड वोड रोड के किनारे में बबूल या फिर जो भी कांटेदार कटीला जो पेड़ होता है बबूल या बेर, तो उसमें ये आसानी से उगा रहता है। ऊपर में मतलब फैला रहता है येलो येलो पीला पीला टाइप से, वही होता है अमरबेल। अगर आपको कहीं मिलता है तो उसे आप लाकर अपने घर के आसपास कोई भी बबूल या बेर के पेड़ में डाल दीजिए, धीरे धीरे वो फैलने लग जाता है। कोई दूसरे पेड़ में भी हो जाता है, सीताफल वगैरह में, उसमें आप डाल कर देख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, मैंने फ्राई पैन एक गर्म किया है, इसमें मैं नारियल का तेल डाल दी हूँ और अमरबेल जो हमने कूटा था उसे डाल देते हैं और धीरे धीरे इसे पकाते हैं। एकदम हाई फ्लेम नहीं करना है आपको, low low to medium flame में इसे धीरे धीरे पकाना है, जिससे कि अमरबेल का जो अच्छा गुण है वो तेल में आ जाएगा और उसके बाद आपका तेल बहुत ही अच्छा तेल बन जाएगा। आप इसे जब बालों में यूज़ करेंगे तो आपका बाल जो है सिल्की और लंबा काला घना बन जाएगा। अगर आपके कम बाल है तो नए बाल उगने शुरू हो जाते हैं। अमरबेल जो होता है दोस्तों गंजे के सिर पे भी बाल उगा देता है, ऐसा बोला जाता है। तो इसीलिए अगर आपका बाल झड़ गए हैं, नए बाल नहीं उगे हैं, जब इसे आप यूज़ करेंगे तो आपका नए बाल जल्दी से उगना शुरू हो जाएगा। लेकिन ये नहीं दोस्तों कि एक ही बार में आप लगाएंगे और आपको इसका रिजल्ट मिल जाएगा, क्योंकि बाल जो है अंदर से ग्रोथ होता है तो थोड़ा टाइम लगता है। तीन से छः महीने अगर आप कोई चीज़ को यूज़ करते हैं तब आपको उसको रिजल्ट हंड्रेड परसेंट मिलता है। और इसके लिए आप कोशिश कीजिए ओरिजिनल कोकोनट ऑयल यूज़ करें, वर्जिन या फिर कच्ची घानी का, तो और ज़्यादा आपको बेनिफिट जल्दी होगा। तो ये देखिए दोस्तों, जब इसे अच्छे से पक जाता है, इसे करीब हम पंद्रह बीस मिनट पकाते हैं और गैस को फिर बंद कर दिए हैं। गैस को बंद करने के बाद जब ये ठंडा हो जाएगा तेल, तो इसे छान कर कोई भी बर्तन, मतलब आ, मैं यहीं पर इसी डब्बे में डाल देती हूँ, कोई भी डिब्बे में या फिर कांच का जार है उसमें आप डाल दीजिए। और उसके बाद मैं इसे लगा कर भी दिखाऊंगी कि कैसे लगाना है। कई लोग अमरबेल के बारे में कुछ कुछ क्वेश्चन किए थे दोस्तों, उसका जवाब मैं कमेंट में दे दी हूँ। अगर आपका कुछ और सवाल है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर कर दीजिएगा, हो सकेगा मुझे पता होगा उसके बारे में तो मैं इसे आप लोगों से ज़रूर शेयर करूँगी। अगर आप लोग अमरबेल के बारे में कुछ और जानते हैं और इसको हम कैसे यूज़ करें, कैसा फ़ायदा हुआ, तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कीजिएगा। कई लोगों ने अमरबेल का सीरम यूज़ किया था दोस्तों, जिससे बहुत अच्छा रिजल्ट मिला है। मेरे उस वीडियो में उन्होंने ने अपना फीडबैक दिया है, तो आप लोग भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए इसे लगाते हैं बालों में। तो बालों में लगाने के लिए देखिए दोस्तों, थोड़ा सा अमरबेल को आप एक कटोरी में ले लीजिए और इसे मैं ब्रश की सहायता से लगा रही हूँ, या फिर रुई में गीला करके लगा लीजिए, या फिर उंगलियों की सहायता से लगा लीजिए, जैसा लगाए वैसा लगा लीजिए। तो अमरबेल को हम अच्छे से जड़ में लगा देते हैं।
जड़ से लेके नीचे अच्छे बालों में अच्छे से मतलब एकदम ज़्यादा हमको अच्छे से लगा लेना है। और जब जब भी हम इसे लगाएंगे दोस्तों, कोशिश कीजिए कि रात को लगाएं और सवेरे बाल को धो लें। उससे रात भर में आपके बालों को बहुत अच्छे से पोषण मिल जाता है। और उसके बाद दूसरे दिन आप बालों को धो दीजिए कोई भी शैम्पू से। हेयर वॉश का वीडियो मैंने भी शेयर किया था दोस्तों, काली मिट्टी से बाल को कैसे धोना है। और एक हर्बल शैम्पू का भी वीडियो मैंने शेयर किया है। हर्बल शैम्पू आप घर में बना सकते हैं रीठा आंवला सिकाकाई से, और उससे भी आप बाल को धो सकते हैं। बालों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। अगर आप नहीं देखे हैं सभी वीडियो तो मेरा हेयर केयर वाला जो वीडियो है प्लेलिस्ट में, आप वहाँ से सभी वीडियो को चेक कर सकते हैं। और भी साबुन वगैरह जो होममेड मैंने बनाने का भी डाला है डीआईवाई, उसे भी आप देख सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, मैं सभी में ऐसे ही तेल को लगा लेती हूँ। अगर आपके घर में कोई और है तो आप दूसरे की सहायता से भी बालों में अच्छे से तेल को लगा सकते हैं, क्योंकि अपने से अच्छे से नहीं लगता है। तो अमरबेल का तेल बनाना कितना आसान है, आप इसे ज़रूर बनाइएगा और लगाइएगा। इसे बनाकर आप रख सकते हैं और लगा सकते हैं दोस्तों, क्योंकि अमरबेल तो हमेशा नहीं मिलता है, तो जब भी मिलता है तो आप ऐसे तेल बनाकर इसे बालों में लगाइए और बालों को हेल्दी रखिए। बालों को जो भी प्रॉब्लम है धीरे धीरे ख़त्म होने लग जाएगा। लेकिन कभी कभी होता है दोस्तों ठीक नहीं होता है, तो आ, कुछ हमारे शरीर में कुछ पोषक तत्वों की कमी होता है, जिसके कारण से भी हमारा हेयर फॉल होता है। ऊपर से हम कुछ भी लगाते हैं तो असर नहीं होता है, तो खान पान को भी आप अच्छा रखिए। तो मैंने एक बायोटिन लड्डू भी शेयर किया, उसे आप देखिए और उसे खाइए, फिर आपको बालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो चलिए दोस्तों, अगले वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।